नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? Protection of women from domestic violence act 2005 के बारे में तो आपने सुना ही होगा। अक्सर कर द हिंदू के एडिटोरियल्स में और न्यूज में ये आता ही रहता है। पार्लियामेंट ऑफ इंडिया ने इसको इनैक्ट किया था वुमेन के अगेंस्ट, खासकर मैरिड वुमेन के अगेंस्ट जो Domestic Violence होता है उसके पति की तरफ से या पति के घर वालों की तरफ से, उसको रोकने के लिए एक्ट आया गया था। लागू कब से हुआ? तो ट्वेंटी सिक्स ऑफ अक्टूबर 2006 से। ठीक है भाई। अब इस Domestic Violence Act के अंदर प्रोटेक्शन ऑफिसर्स अपॉइंट किए जाते हैं। यहां पे आपको समझना पड़ेगा कि ये प्रोटेक्शन ऑफिसर्स का रोल क्या होता है। मैं थोड़ी देर में आपको इन प्रोटेक्शन ऑफिसर्स का रोल बताता हूं। और ज्यादातर राज्यों में जो एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर्स होते हैं, रेवेन्यू ऑफिसर्स होते हैं, उनको प्रोटेक्शन ऑफिसर का रोल दे दिया जाता है। कई बार प्रोटेक्शन ऑफिसर किसी छोटे जिले में डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को बना दिया जाएगा, ठीक है, या फिर एसडीएम को बना दिया जाएगा, सब डिविजनल मजिस्ट्रेट को बना दिया जाएगा प्रोटेक्शन ऑफिसर। Supreme Court यहां पे बोल रहा है कि जो भाई IAS अधिकारियों को या कभी-कभी पीसीएस अधिकारियों को आप प्रोटेक्शन ऑफिसर बना देते हो, ये सही नहीं है। इस पर्टिकुलर Supreme Court के जजमेंट को समझने से पहले हमें यह समझना पड़ेगा कि एक प्रोटेक्शन ऑफिसर का रोल क्या होता है। न्याय डॉट ऑर्ग नाम की एक वेबसाइट है, यहां पे प्रॉपर तरीके से बताया गया है कि प्रोटेक्शन ऑफिसर का रोल क्या है। जब भी Domestic Violence की कंप्लेन फाइल होती है, ये जो प्रोटेक्शन ऑफिसर है ये फर्स्ट पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट होता है। तो एक लेडी को अगर पता नहीं है कि उसका प्रोटेक्शन ऑफिसर कौन है तो वो नियरेस्ट पुलिस स्टेशन में जाके पता कर सकती है, या फिर department of women and child development की हेल्पलाइन पे कॉल कर सकती है, या फिर नेशनल वुमेन कमीशन या स्टेट वुमेन कमीशन के पास जा सकती है, इनके पास प्रोटेक्शन ऑफिसर की लिस्ट होती है, या किसी भी एनजीओ के पर्सन से बात कर लेंगे तो प्रोटेक्शन ऑफिसर की लिस्ट मिल जाएगी। प्रोटेक्शन ऑफिसर करेगा क्या? अगर आप एक लेडी हैं और कंप्लेन फाइल करना चाहती हैं कि आपके खिलाफ Domestic Violence हुआ है, तो प्रोटेक्शन ऑफिसर आपकी डोमेस्टिक इंसिडेंट रिपोर्ट लिखने में मदद करेगा। और इस डोमेस्टिक इंसिडेंट रिपोर्ट में प्रॉपर तरीके से लिखा होगा कि आपके साथ क्या हुआ है, आपको किसने हैरस किया है, आपको क्या-क्या प्रताड़नाएं दी गई हैं। अगर मेडिकल रिपोर्ट, मतलब आपके केस में मेडिकल एग्जामिनेशन हुआ है तो मेडिकल रिपोर्ट भी बनाई जाएगी और उसके बाद जो आपके एरिया का पुलिस स्टेशन होगा उसमें रिपोर्ट फॉरवर्ड कर दी जाएगी। और ये प्रोटेक्शन ऑफिसर्स आपको कुछ और चीजों में मदद करेंगे। अब जैसे आप मैरिड होके अपने पति के घर में रह रहे हैं, वहां पे आपके साथ Domestic Violence हो रहा है, अब आपने कंप्लेन फाइल की तो उस घर में रहोगे तो खतरा है, तो आपको भाई एक अल्टरनेटिव अकोमोडेशन अवेलेबल करवाना हो सकता है। माँ, आपके माँ बाप का घर अवेलेबल ना हो तो उस केस में एक अल्टरनेटिव अकोमोडेशन, एक सेफ प्लेस आपके लिए अवेलेबल करवाना। अगर मेडिकल एड की जरूरत है आपको या आपके बेटे को तो वो अवेलेबल करवाना। Shelter homes, legal support, counselling, ये सब चीजों के बारे में प्रोटेक्शन ऑफिसर रिस्पॉन्सिबल होता है। ठीक है ना भाई। और प्रोटेक्शन ऑफिसर बाद में आपका एक्सेस मिलवा सकता है किसके पास, तो भाई देखिए, अब आपने केस फाइल कर दिया Domestic Violence Act के अंदर, तो मोस्ट प्रोबेबली केस पहुंचेगा कोर्ट में, तो कोर्ट में आपके बिहाफ पे लड़ने के लिए वकील चाहिए। अगर आप महंगी वकील की फीस नहीं उठा सकती हैं तो उस केस में फ्री लीगल एड मिल सकती है आपको डिस्ट्रिक्ट लीगल सर्विसेज अथॉरिटी से, और उसके लिए भी आपको फैसिलिटेट करेगा प्रोटेक्शन ऑफिसर। तो प्रोटेक्शन ऑफिसर का यहां पे एक बहुत बड़ा रोल है।
अब Supreme Court ने यहाँ पे एक सवाल पूछ दिया है कि भाई Domestic Violence Act के अंदर इतना इंपॉर्टेंट काम कर रहे हैं ये प्रोटेक्शन ऑफिसर, और प्रोटेक्शन ऑफिसर आप उन ऑफिसर्स को बना दे रहे हो जो कि ऑब्वियसली काम में बहुत ज्यादा ओवरबर्डनड है। एक डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास कितना काम होता है आप हिसाब नहीं लगा सकते हो। एक एसडीएम के पास कितना काम होता है, आप एसडीएम ऑफिस पे चले जाओ, बीडीओ ऑफिस पे चले जाओ, डीएम ऑफिस पे चले जाओ, इतनी भीड़ लगी होती है ना, बैठने का समय नहीं होता इन ऑफिसर्स के पास। मैं यूपी बिहार जैसे स्टेट्स की बात कर रहा हूं, राजस्थान मध्य प्रदेश जैसे किसी पहाड़ी स्टेट की किसी रिमोट इलाके में कोई बीडीओ हो, हो सकता है उसके पास भीड़ ना लगती हो, बट नॉर्मल अगर बीडीओ, एसडीएम और डीएम ऑफिस में बहुत भीड़ होती है, ठीक है ना। इनका काम बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी का होता है और इस रिस्पॉन्सिबिलिटी के एक्स्ट्रा आपने प्रोटेक्शन ऑफिसर का काम और दे दिया। और आप देख सकते हो कि बाकायदे एक बहुत बड़ा रोल है यहाँ प्रोटेक्शन ऑफिसर का। एक पर्टिकुलर वुमेन की प्रॉब्लम को समझना, उसकी रिपोर्ट लिखने में मदद करना, पुलिस का एक्सेस अवेलेबल करवाना, उसके लिए शेल्टर होम घूमना, उसको लीगल एड प्रोवाइड करना, ये एक बहुत बड़ा काम है। इसके लिए स्पेसिफिक स्किल सेट चाहिए और स्पेशल टाइम चाहिए। तो इसीलिए यहाँ पे एक रिट पिटीशन फाइल हुई थी Supreme Court में एक बॉडी के द्वारा, we the women of India के द्वारा। और इस रिट पिटीशन का यह बोलना है कि भाई आप रेवेन्यू ऑफिसर्स और इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज के ऑफिसर्स को अपॉइंट कर देते हो, इनके पास तो समय ही नहीं है प्रोटेक्शन ऑफिसर के काम को सही तरीके करने का। और इसीलिए यहाँ पे Supreme Court की एक बेंच बैठी जिसमें यू यू ललित साहब, एस रविंद्र भट्ट और पी एस नरसिम्हा थे। इन्होंने यहाँ पे यूनियन गवर्नमेंट से एफिडेविट मांगा है, आंसर मांगा है। क्या आंसर माना है कि भैया Domestic Violence Act को इंप्लीमेंट करने के लिए ग्राउंड लेवल पर राज्य की सरकार एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर को प्रोटेक्शन ऑफिसर बना दे रही, तो ये प्रोटेक्शन ऑफिसर के पास तो इतना टाइम ही नहीं है कि वो ग्राउंड लेवल पे मदद कर सके। तो केंद्र की सरकार से रिटर्न में एफिडेविट पे एक रिस्पांस मांगा है Supreme Court ने कि सबसे पहले तो आप हमें यह बताओ कि कौन-कौन से आपके सेंट्रल प्रोग्राम चल रहे हैं जो कि Domestic Violence Act के अंदर एक विक्टिम को मदद करने की कोशिश करते हैं, कितनी फाइनेंशियल सपोर्ट आप प्रोवाइड करते हो एक विक्टिम को, फिर हर राज्य में कितने लिटिगेशंस चल रहे हैं Domestic Violence Act के अंदर और कितने नंबर ऑफ प्रोटेक्शन ऑफिसर्स आपने अपॉइंट किए हैं एक राज्य के अंदर, इन प्रोटेक्शन ऑफिसर्स को अपॉइंट करने के लिए क्या क्वालिफिकेशन और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया डिसाइड किया है यूनियन गवर्नमेंट ने, इस प्रकार के बहुत से सवाल पूछे गए। यह भी पूछा गया कि भाई जो प्रोटेक्शन ऑफिसर के कैपेसिटी में काम कर रहे हैं उनका कैरियर प्रोग्रेशन कैसे होगा, उनको क्या-क्या ट्रेनिंग वगैरह प्रोवाइड की गई है, उनकी टर्म्स एंड कंडीशंस क्या होती हैं। तो इस प्रकार के बहुत से सवाल यहाँ पे केंद्र की सरकार से पूछ लिए गए। अब ऑब्वियसली बात है केंद्र की सरकार से पूछे जाए हैं तो केंद्र की सरकार राज्य की सरकार से पूछी जाएगी। इस केस को Supreme Court में कहा जा रहा है we the women of India, जो कि एक ऑर्गेनाइजेशन है, versus union of India. Supreme Court WPC 1156 2021 का ये केस है। तो अब ऑब्वियसली बात है जब Supreme Court की तरफ से प्रेशर आ रहा है तो आगे राज्य की सरकारें जब भी प्रोटेक्शन ऑफिसर्स का अपॉइंटमेंट करेंगी, मोस्ट प्रॉब्ली वो एक ऐसे पर्टिकुलर पर्सन का अपॉइंटमेंट करेंगी जो कि बड़े कैपेसिटी में कोई दूसरा काम ना देख रहा हो, क्योंकि एसडीएम डीएम जैसे लोगों के पास वैसे भी टाइम की बहुत कमी होती है।
और ये स्पेसिफिक प्रोटेक्शन ऑफ ऑफिसर की जो रैंक में काम करने वाले लोग हैं, जो कैपेसिटी में काम करने वाले लोग हैं, इनके पास स्पेशलाइजेशन होना चाहिए। ये अपने टाइम को एक वुमेन की प्रॉब्लम सुनने में डेडिकेट कर सकें, उसकी प्रॉपर तरीके से मदद कर सकें, तब जाके आप इन ऑफिसर्स की और इस Domestic Violence Act की ओवरऑल पोटेंशियल को रियलाइज कर पाओगे। जब तक ओवरबर्डन्ड ऑफिसर्स के ऊपर आप इस प्रकार की रिस्पॉन्सिबिलिटी डालोगे तब तक उनके ऊपर इल्जाम लगाने का कोई फायदा नहीं, चूंकि एक इंसान एक लिमिटेड अमाउंट ऑफ काम ही कर सकता है। तो Supreme Court ने केंद्र की सरकार से यहाँ पे जवाब मांगा है। Let's see केंद्र की सरकार क्या जवाब देती है। जब भी जवाब आएगा और जो भी उसके ऊपर फाइनल डिस्कशन होगा वो मैं आपको अलग से वीडियो में जरूर बताऊंगा। Thank you for watching friends, I hope कुछ ना कुछ यूजफुल आपको जानने को मिला हो। Have a great day. पढ़ते लिखते रहिए, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, दोनों चीजों का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। Have a great day friends, good bye.